Good morning students, how are you? I know you all are very good. So students, कल हमने आपको body parts के बारे में बताया था. Okay, body parts means शरीर के अंग, हमारे जो body के parts होते हैं, उसके बारे में मैंने आपको कल बताया था. तो आज उसी सिरीज में हम आगे चलकर आपको और body parts के बारे में बतायाएंगे कि किस body parts का क्या बर्द होता है. Okay students, तो चलिए स्टार्ट करते हैं. देखिए मैंने, बच्चों कल की तरह कुछ body parts की pictures बनाई हैं, उनके सामने उनकी naming की है. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. तो बच्चों देखिए यहाँ पर आपको क्या दिखना है? क्या है बच्चों? टीट की spelling क्या होती है? टीट डबल टीट एच टीट टीट मिन्स आपका होता है दान. तो बच्चों टीट का बग क्या होता है? जब हम खाना खाते हैं, अदरवाज कोई की चीज़ हम खाते हैं, तो हम क्या करते हैं? डान्सुक्स को चबाते हैं. तो टीट का बग क्या होता है? चबाना. ओके स्टुनेट्स, नेक्स देखिए आपका क्या दिखाया बच्चों आपको यह थम. फम किस तरिफ होती है? टी एच यू म बि थम. थम मिस आपका होता है अंग्ठा. बच्चों थम को आपको क्या होता हैं? जब आप कुछ लिखते हैं, कुछ खाते हैं, तो फिंगर के साथ सब आप थम का यूज़ लिखते हैं. ओके स्टुनेंट्स. नेक्स देखिए आप कि इस फिली होती है है हाथ बच्चो कि प्रफ्राइब नहीं है कोज करते हैं यहां पर ने किस तरी क्या होती है एंडी सी के ने ने किस होता है बच्चों गला जब आप क्या करते हैं अपने लेप साइड दिखते हैं आप अपने राइट साइड देखेंगे या फिर आप पीछे बैक साइड कुछ देखते हैं तो तो जthyट करते हैं तो कि सीच होता है वाल पर आपके गलुका कि यस करते है ने कुह contest anything प्चों किया लेक्स दिता है तो लेक्स मिस रही क्या होती है, L E G S Lags, Lags मिस होता है आपकी टाम देट, इसमेंस पैर होते हैं उनको क्या होता है, L E G S Lags, Lags का वर्ड आपको पताया था, कल मिशोताया था मैंने आपको कि Lags के देटीं सुन कैसे करते हैं, रुणिंग करने के लिए और जैसा हम दौरते हैं, हम भागते हैं, तो वहाँ पर हम इसका यूश करते हैं बच्चो, लेट्स का, ओके, तो चलिए अगें हम इनको रिख रहे हैं, फर्स नुमर में बच्चो क्या है आपका, टी, टी डबर ए, टी एच, टी ती इनिस क्या होता है आपका, दान, ओके, न मिस, अंगुद्धा, next है आपका, ह, A, N, D, hand, hand means आपका होता है, हाथ, next आपके, बच्चो, N, E, C, K, neck, neck, मिस होता है आपका, गला, next और लास्ट है आपका Legs Legs means आपका होता है Tangit means Pair Okay students I hope यह body parts के name और इनकी pictures के थूँ आपको अच्छे से समझाया होगा Okay तो अब आपको क्या करना है इस बॉल को आपको अपने English टोट्रूम में Write करना है और अच्छे से इसको Learn करना है मिलते हैं नेक्स टे इपनी टोट्रूम के सुनर्स Thank you